नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक्जाम पात्वाइंडर में स्वागत है आज हम डेपूटेशन के माध्यम से इंडिन इंश्टिर और कॉर्परेट अफेर्स में निकलेवे पद एसोशेट प्रोफेसर तथा असिस्टेंट प्रोफेसर के बारे में डिस्कस करेंगे हाई दिखते हैं एसोशेट प्रोफेसर के लिए एसेंसल क्वालिफिकेशन और एसेंसल वर्क एक्स्पिरेंस क्या है एसोशेट प्रोफेसर के लिए एसेंसल क्वालिफिकेशन है एप्लिकेंट के पास PhD, 55% degree के साथ, master degree के साथ होनी चाहिए, relevant field में, और 8 साल का teaching experience होना चाहिए, graduate और post graduate student को या उसे related industry में work experience होना चाहिए, इसको apply करने की अधिक्तिमाई सीमा 70 वर से, तता assistant professor के लिए एप्लिकेंट के पास PhD होनी चाहिए, 55% preceding degree में, master degree में होने चाहिए, essential work experience है, 3 साल का essential work experience होना चाहिए, assistant professor के पास, इसको apply करने की अधिक्तिमाई सीमा 70 वर से, यहाँ आप देख सकते हैं, application की जो starting date है, वाद 6 जून 2020 है, तता large date 26 जून 2020 है, अब इसकी official website www.iica.nic इन पर जाकर इस related information collect कर सकते हैं, आप दिएगए निम्रकित address पर अप अपना form fill कर, send कर सकते हैं, address यह है, administrative officer 3rd, Indian history of corporate affairs, plot number 6, 7 and 8, sector 5, MIT manager, district Gurgaram, Harjana, अप यहाँ से related official notification, हिंदे advertisement, तता English advertisement, चेक कर सकते हैं, आईए देखते हैं, official notification, official notification इस प्रकार है, जो associate professor का पद है, वापी matrix level, 13A का है, तता assistant professor का जो पद है, वापी matrix level 11 का है, अगर आपको इस related and किसी चीज़ के बारे में जानकारी एकत करनी हूँ, तो आप forum, computer exam pathfinder पर आगकर, इस related चीज़ों के बारे में discuss कर सकते हैं, मैं आसा करता हूँ, आप सभी लोगों का वीडियो पसंद आया होगा, आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवत,